हेलो एवरिवन अब हम इंडियन रेंफॉल की बात करेंगे एन्वल कितनी होती है कहां पर ज्यादा होती है कहां पर कम होती है तो यह चोटा सा मैप है हमारा चोटा सा वीडियो है देखते हैं यहां पर हम आप यह देख पा रहे होंगी इसको मैं एक पर ही जूम कर लेती हूं यह देखिए एक पर ही आप यह देख लिए जिए जूम करके जहां पर आप देख रहे हैं 20 cm से कम तो वो बिलकुल लाइट है और 250 cm से ज्यादा वाला बिलकुल डार्क ब्ल्यू है ठीक है तो अब आप ने भी ब्ल्यू है ठीक है तो अगर आप इस मैप में देखेंगे तो आपको कहां पर बिलकुल डार्क देखने को मिल रहा है एक तो यहां पर देखिए बिलकुल एक मिनट मैं रब करके दिखाती हूँ यहां पे देख्ई, आपको बिल्कुल डाक किक को हैका हीज़ां को मिलेगा, यह कहां को धिया भालत आपको धिया है, तो उसके बाद कहां पे ज़्यादा बारिष होती है। यह थो हमने देखने हैं। सबसे ज़्यादा बारिष का होती है। उसके बाद 150- 250 cm की जब हम बात करते हैं तो फो एरिया आपको यह वाली रेंच देखने को मिलेगी। और यहाँ पे जो है हिमाचल परदेश और उत्राखंड में भी आपको देखने को मिलेगा फिर अगर आप यहां पे 36 गर मर्ध्या परदेश और इसा में आ जाएंगे यहां पर देखने को मिलेगा और यह विला जो एरिया है आप इस मैप को ध्यान से देखिए एक तो यह फिजिकल मैप भी है और साथ साथ यह पॉ थार्ड नंबर पर जब हम देखेंगे तो हमें यह वला एरिया मिलेगा यह सारा ठीक है इस्ट्रण साइड वाल यहां से लेकि यह यह हमारा जो है 100 सेंटीमीटर से 150 सेंटीमीटर की बार यहां पर होती है और जो सबसे इंपॉर्टेंट है जहां पर बिल्कुल कम होती है व यह बड़िया जो है रेंफुल जहां पर बिल्कुल कम परती है वह यह वला एरिया है तो आपको इस मैप में दो जीजे ध्यान रखनी है जहां पर ज़्यादा परती है बारिश वेस्टरन घाट में ठीक है और नोर्थ इस्टरन स्टीर्स में और यहां पर हीमाचल पे तो अंडर 20 cm है तो यह कुछ बाते आपको ध्यान रखनी है ठीक है थेंक्यू वेरी मैच